गाइस हेलो हाय सत श्री अकाल नमस्ते। I hope आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सबका हमारे YouTube channel four in one में welcome है। और आज मैं आपके साथ लंच थाली शेयर करूंगी, समर स्पेशल। I hope आपको पसंद आएगा। तो तीन दिन हो गए थे, मेरा कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा था, इसलिए मैंने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया। बट आज हमने दोपहर में लंच बनाया था, I thought आपके साथ शेयर किया जाए। बहुत ही अच्छा रेसिपी है, आई I hope आपको पसंद आएगा। और जैसे जैसे होगा सब मैं आपके साथ शेयर करूंगी।
ये मैंने अरबी लिया है, ये मैंने अच्छे से वॉश कर लिया और मैं इनको भी बॉईल कर लूँगी। एक्चुअली ये मैं अरबी का सब्जी बनाऊँगी। यहाँ पे ये मिनटों में बन के रेडी हो जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, तो मैं इनको बॉईल करने के लिए रख दूँगी। और मैंने यहाँ पे दाल ले रही हूँ, मैं यहाँ पे मुझे दाल बनाना है खट्टे वाला, तो मैं दाल फटाफट से अच्छे से वॉश करके और इसको भी मैं बॉईल करने के लिए रख दूँगी। और ये दाल बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, मैं इसमें इमली ऐड करूँगी। खट्टा दाल बनता है ये बहुत ही अच्छा।
मैंने एक तरफ अरबी बॉईल करने के लिए रख दिया वॉश करके, एक तरफ मैंने दाल बॉईल करने के लिए रख दिया। दोनों चूल्हे मैंने ऑन कर दिए। इस तरीके से थोड़ा जल्दी काम हो जाता है, क्योंकि किचन में हम लोग कितने टाइम रहते हैं, बहुत गर्म होता है, इसलिए मैंने दोनों गैस ऑन कर दिया। दाल और अरबी यहाँ पे रेडी होएगा, मैं चॉपिंग कर लूँगी दोनों के लिए।
और ये देखिए यहाँ पे अरबी बॉईल हो गया है, मैंने प्लेट में निकाल दिया है। उतने दाल और अरबी बॉईल हो रहा था, मैंने चॉपिंग भी करके रख लिया था। और यहाँ पे दाल भी बॉईल हो चुका है। लुक एट this, कितना अच्छा। सिर्फ मैंने इसमें थोड़ा हल्दी और सॉल्ट ऐड किया था। यहाँ मैंने चॉपिंग कर लिया है, onion, green chilli, garlic, ginger, कड़ी पत्ते, सब दाल के लिए है। और मैंने अरबी के लिए सिर्फ यहाँ पे हरा धनिया और हरी मिर्च कटिंग किया है। ये सब मैंने रेडी कर लिया था, इससे जल्दी काम हो जाता है। मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है, मैं इसमें थोड़ा ऑयल ऐड कर दूँगी। मस्टर्ड सीड ऑयल है, आप चाहो तो रिफाइंड में भी बना सकते हो। मैंने थोड़ा जीरा ऐड किया, थोड़ा सा मैं इसमें हींग ऐड कर दूँगी। मैं यहाँ पे पहले दाल फ्राई कर रही हूँ, तड़का लगा रही हूँ मैं दाल में, अरबी हम बाद में बनाएंगे। मैंने यहाँ पे ginger, green chilli, garlic, onion और कड़ी पत्ते मैंने सब साथ में ही ऐड कर दिया है। अच्छे से हम इनको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे, पका लेंगे। और ये दाल बहुत ही अच्छा बनता है, आप बना के देखिएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। ऑनियन रेडी हो चुका, मैं टमाटो ऐड कर दूंगी। मैंने टमाटो इसमें बहुत कम ऐड किया है क्योंकि मैं इसको खट्टा बनाने वाली हूँ, मुझे इसमें इमली ऐड करना है। मैं यहाँ पे रेगुलर मसाले डाल दूंगी, रेड चिल्ली पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। हल्दी मैंने बहुत कम ऐड किया है क्योंकि मैंने हल्दी पहले भी ऐड किया था। और मैं ये मसाला अच्छे से पकाने के लिए दाल का थोड़ा पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है, अच्छे उससे अच्छे से पक करके रेडी हो जाएगा।
मसाला हमें अच्छे से भून लेना, मसालों को कच्चा नहीं रखना, दाल में अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। मसाला यहाँ पे रेडी हो गया है और मैंने यहाँ पे दाल में दाल ऐड कर दी है इसमें। इस तरीके से इसे चलाते हुए पका लेंगे। इसमें धनिया ऐड कर देना है और आपका दाल रेडी हो गया। बहुत ही स्वादिष्ट दाल बना था ये। और मैंने अभी धनिया से पहले इसमें इमली भिगो के रखा था पानी में, मैंने इसमें वो ऐड किया जिसे मैं रिकॉर्ड करना भूल गई, बट आप ज़रूर से इसमें इमली ऐड कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। दाल बना के मैंने साइड में रख दिया। ये अरबी ठंडा हो गया है, मैं इनको पील कर लूँगी इस तरीके से। ये बिल्कुल ही मैंने ठंडा कर लिया, बहुत अच्छे से बॉईल कर लिया, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। ये मैंने पील कर लिया और इस तरीके से मैं कट कर लूँगी इसको। छोटे छोटे मैंने पीस कट कर लिए हैं और मैं इसको फ्राई कर लूँगी थोड़ा सा अजवाइन और ग्रीन चिल्ली के साथ। इस तरीके से कर लेना। आप चाहो तो कोई भी शेप आप दे सकते हो अपने पसंद से, जो आपको पसंद हो। बहुत ही अच्छा ही अरबी बनता है और मेरे तो बच्चों को भी पसंद आया था, बहुत ही स्वादिष्ट बना था। तो यहाँ पे अरबी हो गया रेडी। मैंने एक कढ़ाई लिया, उसमें थोड़ा मैंने ऑयल ऐड किया है। कर देंगे थोड़ा अजवाइन ऐड, थोड़ा सा हींग ऐड कीजिएगा। और यहाँ पे मैं ग्रीन चिल्ली ऐड कर दूँगी। ग्रीन चिल्ली से ना इसमें बहुत ही अच्छा स्मेल और टेस्ट आता है, इसलिए मैंने दो ग्रीन चिल्ली इसमें ऐड किया है। और इसको अच्छे से पका लेंगे एक दो सेकंड के लिए और अपना अरबी इसमें ऐड कर दीजिए। अरबी को ऑयल में एक दो बार ऐसे मिक्स कर लेंगे एक दो सेकंड के लिए और फिर इसमें थोड़े थोड़े मसाले हमको ऐड करने हैं। और आप इन्हें पूड़ी के साथ और चपाती के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ इंजॉय कर सकते हो। मैं इसमें थोड़े थोड़े मसाले डाल रही हूँ, रेड चिल्ली पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर, स्वाद के अनुसार सॉल्ट। आपके पास आमचूर पाउडर है तो प्लीज़ ज़रूर से ऐड कीजिएगा, उससे बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। मिक्स कर लेना। एक दो बार मैंने ढक करके कुछ सेकंड के लिए पकाया था और कढ़ाई में जो लग रहा है मैं उसको चलाती जा रही हूँ, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से फ्राई कर लेना है, बन करके रेडी हो गया। मैं इसमें ढेर सारा हरा धनिया ऐड कर दूँगी, अच्छे से मिक्स कर लेना है और आपका अरबी का सब्जी बन के रेडी हो गया है। तो ये सब्ज़ी इस तरीके से यूँ तो अपने अपने तरीके होते हैं, बट ये तरीके से बना के देखिएगा बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये मैंने दाल के साथ ही बॉईल कर लिया था और मिनटों में ये सब्ज़ी बन के रेडी होगी। लुक एट this, बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्ज़ी बनी थी।
अभी मैंने आटा भी लगा के रख लिया था, मैं फटाफट से यहाँ पे फुलके कर लेती हूँ। और अच्छा रोटी बनाने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। आप जैसा रेगुलर आप आटा लगाते हो, आटा लगा लीजिए, बट उसको ज़्यादा नहीं, सिर्फ 10 मिनट के लिए रेस्ट दीजिएगा और फिर देखिएगा आपकी चपाती बिल्कुल ही सॉफ्ट और हर एक चपाती फूली फूली बनेगी। मैं हमेशा ही ऐसे करती हूँ, आटा लगा के रख लेती हूँ, आटा लगा देती हूँ और उसको 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देती हूँ और चपाती शाम तक बिल्कुल ही सॉफ्ट बना रहता है और एक एक चपाती फूलता फूला हुआ बनता है। तो यहाँ पे फटाफट से मैं अपने ये रोटियाँ बना के रेडी कर लेती हूँ। देखिए कितनी अच्छी चपाती बन के रेडी हुई है। सारी चपाती इस तरीके से फूल करके रेडी होती हैं। और यहाँ पे दाल सब्जी रेडी है तो फिर फटाफट से मैं थाली लगा के रेडी कर लूँगी। लुक एट दिस, कितना अच्छा चपाती बनाए ना। मैंने ये ऑनियन लिया, इसका इस तरीके से स्लाइस निकाल लिया। इसके अंदर मैं रेड चिल्ली पाउडर ऐड करूँगी, स्वाद के अनुसार सॉल्ट ऐड करेंगे और इसमें नींबू हमें ऐड करना है और हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये तंदूरी प्याज आपका बनके रेडी हो जाएगा और ये दाल राइस के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, स्पेशली गर्मियों में। अभी देखिए मैं इसको हाथों से ऐसे मिक्स कर रही हूँ और ये ऐसे ही खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आप ये ज़रूर से लंच के साथ बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। तो यहाँ पे हमारा ऑनियन भी रेडी हो चुका है, फटाफट से हम थाली लगा लेते हैं। और आज हमारी लंच थाली में है खट्टे वाला दाल, अरबी का सूखा सब्जी, गरम गरम फुलके और ये तंदूरी प्याज जो कि चटपटी है, बहुत ही स्वादिष्ट है, बिल्कुल ही खट्टी है। और यहाँ मैंने मैंगो का पीकल लिया हुआ है। और ये खाली कटोरी में किसके लिए रख रही हूँ मैं, इसमें ऐड करूँगी बूरा और उसमें हम ऊपर से ऐड करेंगे घी। और रोटी के साथ ही घी बूरा खा के देखिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। खट्टा भी हो गया ऑनियन और ये मीठा भी हो जाएगा, तीखा हमारा सब्जी है, बहुत ही अच्छा ही लंच बन के रेडी हुआ था। मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये लंच थाली आपको कैसी लगी। सादा सिंपल है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मिनटों में बन के रेडी हो जाती है। तो आप ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगी, आपकी फैमिली में सबको पसंद आएगी लंच थाली। लुक एट दिस। तो हमारा लंच बन के रेडी हो गया, आ जाइए आप सब भी खा लीजिए।
का लंच थाली बहुत ही स्वादिष्ट बना था, आप ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। और जो मैंने अरबी का सूखा सब्जी बनाया था, ये तो लंच बॉक्स के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। आपके पास आमचूर पाउडर हो तो ज़रूर से इसमें ऐड कीजिएगा। मेरे पास आमचूर पाउडर नहीं था इसलिए मैंने ऐड नहीं किया। और ये जो मैंने दाल बनाया है, मैंने खट्टे वाला दाल बनाया था, इसमें मैंने इमली ऐड किया था छौंका लगाने के बाद, बट वो मैं रिकॉर्ड करना भूल गई। तो अगर आप ये दाल बना रहे हो आप ज़रूर से इमली ऐड कीजिएगा। खट्टा दाल बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, बहुत ही अच्छा बनता है। तो आप इन्हें राइस के साथ भी इंजॉय कर सकते हो, बट मैंने चपाती बनाई थी और बहुत ही अच्छा ये लंच था। तो ये थाली आप ज़रूर से बनाइएगा, वैसे भी मिनटों में बन जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताइएगा ये लंच थाली रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you for watching, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।